दस दिवसे गड़ेश उत्सव संपन हो चुका है और इसे लिकर नीमच में भी इन दस दिनों में काफी धूम रही रोजाना पूजा अर्चना का दौर चला जिसके बाद अब दस दिवसे गड़ेश उत्सव संपन होने पर सभी भक्तों ने अपने बपा को आखरी अंतिम वि महारती में मगन रहे हैं अनुत चैतुरदशी के अब दूसरे दिन आज दिन दोपहर में अंतिम आर्थी के पुशाद शहर के अंबैटकर कॉलनी कड़ेश उत्सव समेती ग्रूप द्वारा स्थापित की गई कड़ेश प्रतिमा का विसर्जिन करने शहर के मोख्य मार्ग खारीकुवा, मुल्चेंदमार्ग, जैस्वाल, लौज, यादफ मंडी, नातुलाल, धर्मशाला, शंकर मिल्चुराहा, सत्यनार्यन मंदिर, शंभूबली एकता कॉलोनी होते हुए ढोल नगारों के साथ योग की टोली लेजिम बचाते रहे और तो वही दीचे की धुन प मुल्चे झाल झाल पुरी आदो समाज और पुरी हिंदु समाज आई और उसी के साथ ही चलते ही पुरा ये गणेची का वो निकाला जा रहा है दस दिन ओती जोरो सोरो से दस दिन तक बनाया गाया है गड़ेश चतुर्थी और दस दिनों तक काफी बढ़िया मनोरंजन हुआ सबका और सबोंने खुम आनद लिया और ये विसरजन भी उसी तरह हो रहा है विसरजन के दोरान डीजे बुलाए गए हैं डॉल बुलाए गए हैं और भाना बन्नाटी जो भी होता है लेजम बगेरा सारी चीजे चल रही है यहां से अपने अम्मेटकर को लोनी से सीवगाट को जुलूस ले जाए जाएगा सीवगाट में विसरजन किया जाएगा यादो महासबा उत्सव समीती पूरी इन्वाल रही है इस काम में और पूरा कार है घ्राणी में दस दिन काफी उत्सा रहा रहा सभी लड़कों में बहुत उत्सा रहा और सबी जगा जगा से मुख्यतिती बुलाए गए भारी भरकम प्रोग्राम करे गए अम्मेटर का लोरी में